असलाम अलेकुम दोस्तों एक और वीडियो में आज मैं बात करूंगा आपसे विस्टर वैसी के बारे में जो कि इन पर इसे अटेक हुआ है ऐसा मैंने पड़ा था कि यह जिस ट्रेन में यह जा रहे थे गुजरात सब्सक्राइब करेंगे अपने महां पर रैली करेंगे कुछ गैदरिंग्स इनकी होंगी वहां पर भाश्रण भी होंगे तो इस ट्रेन में यह जा रहे थे ट्रेन का नाम था वंदे भारत एक्सप्रेस और शीशे बाहरा को स्टूड गया लेकिन इनको को चोट वोट नहीं आ लहा था तो स्टाइम भी इन पर गोली चली थी लेकिन वहां भी यह सेफ रहते अच्छी बात है बहुत तो वहां भी सेफ रहते और लेकिन इनका क्या क्या क्शेट है एक नया जो आपका ट्रेंड आ रहा है कि जब भी एलेक्शन हो तो मुसलमानों के नेता के पर लोग उन करोंगे कि या तो बहुत जादा जहां कहीं कहीं पर दसफी सिट हों पर दो सिट के वैलियों अब यहां पर दोसो सीट एंड़ से नहीं नहीं कर पाएंगे अब अलग बात है अकुछ लोग अब आपकर सकते हो वह आपके इमोशनल बाते हैं फिर आपके बात यह है कि आपकी अगर आप दूसरी पार्टी को वह फाइदा पहुंचा आते हैं जैसे अभी गोपाल गिंज में वहाँ पर वहां पर वह वैसी एलक्षिन जी चुके इनको को वोट मिला 12122 मिला लगबग बीज़ेपी को 70,000 कुछ मिला है और जो आपका आजएडी कॉंगरेज हो जी सब लोग है इनको मिला 68,000 कुछ लगबग 15-1600 वोट से वापर हाजी तो यह और इनकी पार्टी को मिला 12,000 वोट तो उन्होंने में किसका वोट करता होगा मुसलिम वोट करते हैं तो इनकी वोट देते हैं तो इनने बयान दिये बहुत बड़े-बड़े कर दूंगा सब्सक्राइब करते हैं तो इस बात को भी इस बात को लोग नहीं जानते हैं तो सेम जो काम इन्होंने अब इन पर हुआ है आप गुज्रा जा रहते हैं वहां पर इन पर ट्रेन में बंदे भारत पे अब यह बहां जाएंगे रैलीज करेंगे लगब महां पर 9% मुसलिम्स हैं और उसमें सब्सक्राइब मालनूग 45% अगर महां पर वोटर हुआ अब यह जाएंगे वहां जाकर रैली करेंगे बड़ी-बड़ी और वैसी वहां से वैसी आपकी रिपोर्ट आजिए कि बीजेपी से कुछ लोगों से कुछ मीट कुछ इन पहले कॉंग्रेस के आपके स्पोक प्रसन ने उस बारें बात की थी मैंने बोल रहा हूं मैंने इसको टीवी पर देखा तो अब इनके लिए एक सीन बन गया एक आपके स्टेश सेट हो गई कि देखो मैं बिहार में गोपाल गन जो तो जीत के आया हूं और लोग म के लिए और अब यह जाके जो मैंने बताया आपको इमोशनल बयान बाजी करने वाले हैं और वहां पर जो इनको इनको इनका वोट बहुत ही लिमनेट वोट है और इनका में काम इलेक्शन जीतना नहीं है वोट काटना है एका सीट को दे दो ताकि ताकि लोगों को थोड़ यह करवाते हैं वो सबके सामने है कोई नया नहीं अब इनसे बात करो तो यह अपनी जबाब देते हैं कि दूसरी पार्टी लिए उनका पार्टी का अपना एक अलग वोट है वो तो उनका वोट पढ़ना ही पढ़ना होता लेकिन जो एक मुस्लिम वोट है वो कुछ मालब पर्टीकुलर विए। में ही जाता हूं उसमें से आप कुछ पॉकिट में से वह आप अपनी फोकिट में निकाल लेते हो इस टाइप की बाते करके Emotional और बेभौनियाद बाते बेसल-ाज़ बाते सैंसल बाते ओना अब यह' पॉलिटीशन है, पॉलिटीशन काम होता है, जात राज से बाते करना लोगों को, बहुत जादे पॉलिटीशन काम होता है, देयामिन, उनको बलगलाना होता लोगों को, उनमें से मेरे ख्याल से ये भी एक हैं कि इनकी बाते कताई बेसिर पैर की हैं, जिस कॉंटेक्स को लेक जा चुके हैं और इनका काम अब रह चुका है मसलमानों के वोट काटना जिन पॉकिट में वोट जाता है वहां से कुछ कुछ वोट को निकाले की अपनी पॉकिट में डाल लेना यह रहा गया इनका में मकसद और उसी के लिए यह स्टेश सेट हो गई है यूपी में भी हुआ और अब जहां गुजात में भी हो चुका है इंप एटाक हो चुका है इमोशनल बैन बज़िया चुरू हो जाएगी और मैंने चाहता है ऐसा हो वालाफ खेर करें ऐसा नहीं हो चाहिए लेकिन एक ही इंप ऑट हो गया है लोगों का दिमाग इस तरफ चला गया है और आप टीवी इंट्रिव्यू ले रहे होंगे एक्दम पेल-पेल के और इनके अबयान बाजी आना स्टार्ट हो गई तो गुज्रात लोग देख रहे हैं यह जहां जहां देख रहे हैं आप इसको आगे बढ़ाएं लोगों को पहुंचा है बात के वोटिंग करें बहुत असमेल सेंसिबल में इतना ही बिलूँगा आप से अगली वीडियो में दा आफिज